स्वागत है आप सबों को हमारे YouTube channel Bihar education hub पे। देखिए, आज मैं जो हूँ ट्वेल्थ क्लास का मध्यकाल से संबंधित जानकारी लाया लाया हूँ, जिसमें जो है आप लोगों को मिलेगी जानकारी मुगल कालीन, यानी कि मध्यकाल में हम लोग स्टार्ट करेंगे मुगल काल के बारे में। देखिए, मुगल काल के बारे में स्टार्ट करने से पहले मैं ये आपको बता देना चाहता हूँ, आप लोग जो है वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, बीच में स्किप ना करें। शुरू से अंत तक देखने के बाद जो है आपको स्पष्ट जानकारी प्राप्त होगी, इसलिए वीडियो में बने रहें और लाइक शेयर कमेंट करते रहें। अगर आप नए हैं इस चैनल पे तो आप जो है सब्सक्राइब कर लें और अधिक जानकारी के लिए और तुरंत नोटिफिकेशन जानने के लिए आप जो है बगल में बेल आइकन है उसको आप दबा दें। तो चलिए, मैं जो हूँ मध्यकाल स्टार्ट करने वाला हूँ, यानी कि पार्ट टू ट्वेल्थ क्लास का, जिसका चैप्टर का नाम है आइन-ए-अकबरी। आइन-ए-अकबरी का मैं यहाँ पे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लाया हूँ। बारी बारी से मैं यहाँ पे मध्यकाल का टोटल जो है ख़त्म करूँगा ऑब्जेक्टिव। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं कि आइन-ए-अकबरी जो है इसमें क्या क्या बातें बताई गई है। तो देखिए, आइन-ए-अकबरी जो है ना, मुगल करवा मुगल कालीन में जो जिस समय अकबर आए थे तो अकबर ने क्या किया था, एक कृषि व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाने का काम किया था, मतलब इस कृषि व्यवस्था को सही ढंग से चलाने का काम किया गया था। इसी में आइन-ए-अकबरी जानकारी देती है कि किस प्रकार से यहाँ की कृषि व्यवस्था को सुधारा गया था, किसके द्वारा, तो खास करके अकबर के द्वारा। तो पहला क्वेश्चन मैं लेके आया हूँ, वो आप लोग देखें स्क्रीन पे है, कहता है अकबर नामक पुस्तक किसकी कृति है। तो अकबर नामक जो पुस्तक लिखी गई थी वो राहुल सांकृत्यायन के द्वारा लिखी गई थी। देखिए यहाँ पे यायन नो छूट गया है, आप लोग ध्यान दीजिएगा, राहुल सांकृत्यायन के द्वारा लिखी गई थी। ये जो अब मैं राहुल सांकृत्यायन जी जो हैं ये बहुत ही विद्वान, प्रचंड विद्वान थे। इन, इन्हें त्रिपिटी त्रिपिटिकाचार्य भी कहा जाता था। तो देखिए ये जो है एक बहुत बड़े घुमक्कड़ के नाम से भी जाने जाते हैं, क्योंकि इसने क्या किया था, एक विशाल, मतलब भारतवर्ष, ये चूंकि भारत के थे लेकिन अन्य देशों को भी इन्होंने भ्रमण किया था, इसलिए इन्हें महाघुमक्कड़ के नाम से भी जाना जाता है। और इनको, इनके पास जो है छत्तीस भाषाओं का ज्ञान था और ये छत्तीस भाषाओं के ज्ञान के माध्यम से ही जो थे विभिन्न देशों की ये यात्रा करते थे और लगभग इन्होंने एक सौ बीस, एक सौ बीस ग्रंथों का सृजन भी किया था। तो इस प्रकार से इसका जो है इन्होंने अकबरनामा भी लिखा और अकबर के बारे में भी बताया था और अपनी पुस्तक का नाम भी इन्होंने अकबर रखा था। दूसरा क्वेश्चन है, सम्राट अशोक के बाद भारत में महान शासक के रूप में किन्हें जाना जाता था। तो देखिए सम्राट अशोक जिस समय आए थे तो वो एक महान शासक थे, उन्होंने यहाँ पे काफ़ी कुछ किया था प्रजा के लिए। उसी प्रकार अकबर ने भी क्या किया था, सभी धर्म सभी जाति को समान रूप से लेके ये आगे बढ़े थे, इसलिए अकबर जो है <clears throat> Ashok के बाद महान शासक के रूप में जिन जाना जाता है। इसके बाद कहता है अकबरनामा एवं आइन-ए-अकबरी किसकी कृति है? तो अबुल फजल की ये कृति है और अबुल फजल जो है अकबर के नौ रत्नों में से एक थे। अबुल फजल जो है काफ़ी कुछ लिखे हैं अकबर के बारे में, काफ़ी कुछ प्रशंसा किए हुए हैं अकबर के बारे में। तो ये एक लेखक थे जिन्होंने अकबरनामा और आइन-ए-अकबरी दोनों को लिखा था और काफ़ी नज़दीक में रह के लिखा हुआ था। इनकी जानकारी स्पष्ट रूप से मिलती है हमें। कहते हैं आइन-ए-अकबरी से किसकी जानकारी प्राप्त होती है? तो आइन-ए-अकबरी में जो हम लोग ये चैप्टर है ये खास करके अकबर कालीन कृषि संबंधी के बारे में जानकारी देता है, कृषि से संबंधित जानकारी देता है कि अकबर ने कृषि को किस प्रकार से उसका जैसे भूमि भूमि का नाप तोल करवाया था, फिर जितने सारे भूमि थे उसको कई प्रकार में बांटा गया था। आ, उसके बाद जो है कि इन्होंने बहुत सारे कर प्रथा चलाए थे। तो ये विभिन्न प्रकार की जो है कृषि संबंधी जितनी भी है किस प्रकार से उसको सुचारू रूप से चलाया जा सके, कृषि का उपज ज़्यादा हो, पैदावार ज़्यादा हो, जनता ज़्यादा इसका उपयोग कर सके, तो ये सब जानकारी जो हमें आइन-ए-अकबरी में मिलती है। अकबरनामा कितने खंडों में विभाजित है? तो देखिए अकबरनामा जो है तीन खंडों में विभाजित किया गया है और ये तीन खंड के बारे में जो मैं बारी बारी से बताता हूँ। कहता है कि प्रथम खंड में जो अकबर के खास करके पूर्वजों के बारे में जानकारी दी गई है, अकबर के जन्म के बारे में जानकारी दिया गया है और उसका शुरुआती शासनकाल जो था खास करके सत्रहवें वर्ष तक का जो इतिहास है वो प्रथम खंड में मिलता है। और दूसरे खंड में जो मिलता है अकबर के शासनकाल के सत्रहवें वर्ष से लेके छियालीसवें वर्ष तक का इतिहास मिलता है कि इस समय इन्होंने क्या क्या क्रियाकलाप किए थे, कौन कौन सी इन्होंने उपलब्धियां पाई थी। उसके बाद जो है ये तीसरा खंड है, चूंकि ये तीन खंडों में विभाजित है, तो तीसरा खंड बहुत ही महत्वपूर्ण था। इसे अकबर कालीन इतिहास की आत्मा भी कहा जाता है और यहाँ पर इसकी विशेषता और महत्व जो है काफ़ी अलग हुई थी। और आइन-ए-अकबरी यही तीसरे खंड में ही आइन-ए-अकबरी को रखा गया था, जिसके जिसका जो है आज हम लोग ये चैप्टर का नाम रखे हुए थे। यही तीसरा खंड हम लोग पढ़ाई करेंगे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पांचवा का छठा में कहता है आइन-ए-अकबरी कितने भागों में बटा हुआ है? तो आइन-ए-अकबरी पांच भागों में बटा हुआ था और ये पांचों भाग के बारे में बताना चाहता हूं कि प्रथम भाग में जो है शाही घराने के बारे में दिया गया है, शाही टकसाल के बारे में बताया गया और कारखानों में निर्मित जो वस्तुएं होती थी उनकी कीमतों के बारे में बताया गया। दूसरे भाग में कहता है सैन्य व्यवस्था के बारे में जानकारी मिलता है, दान की हुई जमीनें के बारे में बताया बताया जाता है, भत्ते देने की प्रथा का भी वर्णन किया गया है। उसके बाद तृतीय भाग में जो है कृषि एवं भू राजस्व संबंधी ब्यौरा दिया गया है, कौन कौन सी फसलें होती थी, कौन कौन सी राज्य में भूमि का वर्गीकरण किया गया था, मतलब भूमि से संबंधित जो है यही तृतीय भाग में बताया हुआ था। चौथे भाग में कहता है हिंदुओं की विभिन्न धारणाओं, हिंदू से संबंधित जो भी धारणाएं थी, जो भी नक्षत्र थे, जो भी विद्या था, जो भी चिकित्सा यानी कि मेडिकल शास्त्र था, दर्शन था, उनकी प्रथाओं का विवरण इसमें ज़्यादा से ज़्यादा किया गया है। साथ ही इसमें भक्ति संतों और सूफियों की भी जीवनियां दी गई है। किस भाग में? चौथे भाग में। पांचवें भाग में जो है पांचवें भाग में कहा गया है कि अकबर की जितने भी आदर्श के साथ साथ स्वयं अबुल फजल, देखिए इसके आदर्शों के बारे में पांचवा भाग में जो है अकबर के आदर्शों के बारे में क्या बताया गया और खुद जिन्होंने ये आइन-ए-अकबरी लिखा, जैसे अबुल फजल ने लिखा है, तो इनकी भी जीवनी पांचवा भाग में बताया गया है। सातवां क्वेश्चन है, India at the death of Akbar नामक पुस्तक किसने लिखा था? तो देखिए ये जो पुस्तक लिखा था वो डब्ल्यू एच मॉरलैंड ने लिखा हुआ था, India at the death of Akbar. Next question है, agrarian system of Mughal India किसने लिखा था? तो ये इरफान हबीब के द्वारा लिखा गया था। देखिए ये सब पुस्तक जो है अकबर कालीन या फिर मुगल कालीन की जानकारी, विस्तृत जानकारी करने के लिए इनकी पुस्तक जो है आप पढ़ सकते हैं, अधिक से अधिक आपको जानकारी मिल, मिल जाएगी। कहते हैं अकबरनामा एवं आइन-ए-अकबरी किस भाषा में लिखी गई थी? तो अकबरनामा एवं आइन-ए-अकबरी जो है वो फारसी भाषा में लिखी गई थी और फारसी भाषा में लिखा हुआ रहने के कारण जो है कि बहुत सारे जो विदेशी यात्री आए थे उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था, तो उन्होंने अपनी भाषाओं में भी अनुवाद किया। जैसे अकबरनामा का अंग्रेजी अनुवाद किसने किया था? तो हेनरी बेवरेज ने किया था। ताकि इसलिए किया गया था कि लोगों को काफ़ी सुविधा हो कि आखिर अकबरनामा के अंतर्गत कौन-कौन सी घटनाएं हुआ था, कौन-कौन से नियम कानून बने थे। उसी प्रकार से आइन-ए-अकबरी का अंग्रेजी अनुवाद किसने किया था? तो ब्लैकमैन तथा जेरेट, ब्लैचमैन होगा, को लिखा गया यहाँ पे ब्लैचमैन तथा जेरेट होगा। तो ब्लैचमैन और जेरेट के द्वारा जो है आइन-ए-अकबरी का क्या किया गया था, अनुवाद किया गया था। देखिए ये जो ब्लैचमैन थे इन्होंने लगभग अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में कलकत्ता में प्रकाशित किया था प्रथम खंड, और दूसरा खंड जो है अठारह सौ इक्यानवे में प्रकाशित किया था, और तीसरा खंड जेरेट महोदय ने किया था अठारह सौ चौरानवे में प्रकाशित किया था। तो ये जो प्रकाशित किया था इसलिए प्रकाशित किया गया था क्योंकि जो लोग फारसी नहीं जानते थे और जो मूल ग्रंथ को नहीं पढ़ सकते थे उनके लिए ये काफ़ी अत्यंत ही महत्वपूर्ण सिद्ध हुआ, काफ़ी उसको जानकारी उसको समझने में आसानी हुई थी। अकबर को ईशान कामिल किसने कहा था? नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा बारह नंबर का, कहता है अकबर को ईशान कामिल किसने कहा था? तो अबुल फजल ने कहा था। और ईशान कामिल का अर्थ होता है कि वैसा व्यक्ति जिससे कोई गलती नहीं हो सकती है, यानी कि अबुल फजल जो है अकबर का ऐसा प्रशंसक था कि उसके बारे में वो गलत कह ही नहीं सकता था, इसलिए उसने उसको क्या कह दिया, ईशान कामिल के नाम से जाना जाता है और ईशान कामिल के रूप में इसको भी जाना गया। मतलब कि इनका कहना था कि अकबर ऐसा शासक है जिनसे किसी भी प्रकार की कोई गलती नहीं हो सकती है। इसके अलावे भी बहुत सारे ऐसे कृतिकार थे जिन्होंने अपनी अपनी पुस्तकें लिखने का काम किया था। जैसे तबकात अकबरी किसने लिखा था? तो निजामुद्दीन अहमद ने लिखा था। इससे भी आप मुगल काल के बारे में आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। मुंतखाब उत तवारीख किसकी कृति है? तो अब्दुल कादिर बदायूनी की है। तो इसके बारे में भी आप क्या कर सकते हैं, इसके माध्यम से अगर ये भी बुक पढ़ते हैं तो आपको क्या होगा, मुगल काल के बारे में जानकारी प्राप्त हो सकती है।
इसके बाद जो है कहता है तारीख फरिश्ता किसकी रीति है, तो ये मोहम्मद कासिम फरिश्ता के द्वारा लिखी गई थी। इसके माध्यम से भी आप जान सकते हैं। देखिए अबुल फजल ने कहता है जहाँ तक अधिक से अधिक अगर अकबर की प्रशंसा की है तो बंदायूनी जो थे, ये जो मुतकब उत तारीख हम लोग देखते हैं कि ये कादिर बंदाई उतना ही उसकी आलोचना भी करते हैं। तो बहुत सारे लेखक क्या करते हैं कि उसकी आलोचना करते हैं, उसकी प्रशंसा करते हैं, वो अपने हिसाब से वो काम करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है सोलह नंबर, तुजी के तुजुक ए जहांगीरी किसने लिखा था? तो जहांगीर के द्वारा लिखा गया था। ये भी पुस्तक आप पढ़ते हैं तो आपको जो है गहन अध्ययन करने में मदद मिलेगी कौन सा, मुगल काल के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है सम्राट के हाथ में भूमि का थोड़ा अंश का रहना क्या कहलाता था? तो खालसा भूमि कहलाता था। कहता है कि अकबर जिस समय यहाँ पे गद्दी पे बैठा था तो गद्दी पे बैठने के उपरांत ही बहुत सारे इन्होंने देखा कि ऐसा भी सम्राट है जिसके पास थोड़ा थोड़ा सा जमीन है, तो इस थोड़े से जमीन को मुगल के मुगलों ने इसका नाम खालसा रखा। और खालसा इसलिए भी रखा कि देखा क्या इसके अलावा मतलब पैसा अंश तो थोड़ा सा है ही भूमि, लेकिन इसके अलावा भी देखा कि राजकोष में काफ़ी कम धन पड़ा हुआ है, इसलिए बोला कि इससे ऐसी भूमियों का हम लोग को ब्यौरा रखना पड़ेगा। इसलिए अकबर ने खालसा भूमि की देखभाल के लिए एतमाद खां को पंद्रह सौ तिरसठ में नियुक्त कर दिया गया, ताकि आप जो है पता लगाइए कि ऐसी भूमि कितनी है। उन्नीस नंबर में कहता है अकबर ने दीवान के रूप में किसे नियुक्त किया था? तो मुजफ्फर खां को पंद्रह सौ चौंसठ ईस्वी में जो है उन्होंने क्या किया था, दीवान के रूप में नियुक्त किया था। इसमें जो है कौन कौन सा हिस्सा शामिल था? तो आगरा, दिल्ली एवं लाहौर का हिस्सा सम्मिलित किया गया था। तो ये सब उन्होंने जो किया था ताकि हम जो है कृषि व्यवस्था को सुचारू रूप से चला सके। नेक्स्ट क्वेश्चन, अकबर कालीन कालीन में नस्क या कनकुत प्रणाली किसने अपनाई थी? तो ये शिहाबुद्दीन अहमद ने अपनाई हुई थी। देखिए अब ये कनकुत प्रणाली है क्या? कनकुत प्रणाली कहा जाता था उसको जिसमें जमीन की पैदावार जो होती थी उसको क्या किया जाता था, मोटे तौर पे आंक लिया जाता था। मतलब एक प्रकार का हम लोग कहते हैं कि आंकना, आंकने के बाद जो है प्रत्येक खेत का जो जितना भी पैदावार होता था उसका निकाल लिया, मतलब आंकने के हिसाब से, मतलब वो मान के निकाला जाता और तब जाके सरकारी कर निर्धारित किया जाता था। तो ये प्रथा कहलाती थी कनकूत प्रणाली। तो शिहाबुद्दीन अहमद ने पंद्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में इसको अपनाई थी, लेकिन आगे चल के सत्तर इकहत्तर में इस प्रणाली को जो है राजा टोडरमल के द्वारा जो क्या किया, हटा दिया गया। और तब जो है असल जो पैदावार होता है, असली जो पैदावार होती थी उसको आंक के निर्धारण किया गया। तो ये प्रणाली जो चला गया था शहाबुद्दीन अहमद के द्वारा, ये तो ज़्यादा प्रचलित नहीं हुआ, लेकिन टोडरमल के द्वारा जो प्रचलित किया गया था वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रचलित हुआ। तो चलिए आज जो है मैंने 20 क्वेश्चन देखा आइन-ए-अकबरी का, इसका मैं भाग वन भाग टू करके लाता रहूँगा। आप लोग जो है सारे भी वीडियो को ध्यानपूर्वक देखें और शेयर करें, अपने दोस्तों में भी शेयर करें, कमेंट करें अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो। चलिए धन्यवाद।